नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं ट्रांसफार्मर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो कि सभी टेक्नीशियन एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत में मानक फ्रीक्वेंसी का मान कितना होता है? तो दोस्तों आपको बता दूं कि भारत में मानक फ्रीक्वेंसी का मान होता है पचास हर्ट्ज। कितना होता है? पचास हर्ट्ज। और अगर बात करें अमेरिका की मानक फ्रीक्वेंसी के बारे में, तो दोस्तों अमेरिका की मानक फ्रीक्वेंसी होती है साठ हर्ट्ज। तो भारत के लिए हो जाएगा पचास हर्ट्ज, और अगर अमेरिका की पूछ ले तो उसके लिए हो जाता है साठ हर्ट्ज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है पावर ट्रांसफार्मर की आयरन कोर लेमिनेटेड होती है। तो दोस्तों आपको बता दूं कि पावर ट्रांसफार्मर होता है उसकी आयरन कोर होती है लेमिनेटेड। लेमिनेटेड क्यों होती है? एडी करंट लॉस को कम करने के लिए। किसके लिए करते हैं? एडी करंट लॉस को कम करने के लिए आयरन कोर लेमिनेटेड होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, एडी करंट हानियों को कम करने के लिए आयरन कोर को लेमिनेटेड किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है पावर ट्रांसफार्मर की दक्षता होती है। पावर ट्रांसफार्मर होता है उसकी दक्षता कितनी होती है, जिसमें ऑप्शन दे रखा है पचास प्रतिशत, पिचहत्तर प्रतिशत, अट्ठानवे प्रतिशत या सौ प्रतिशत। तो दोस्तों आपको बता दूं कि जो पावर ट्रांसफार्मर होती है उसका ट्रा-, उसकी दक्षता होती है अट्ठानवे प्रतिशत। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है यह हानियाँ जो ट्रांसफार्मर में नहीं होती किंतु घूमने वाली विद्युत मशीन में होती है, इनमें से कौन सी हानियाँ है जो कि ट्रांसफार्मर में तो नहीं होती है परंतु घूमने वाली विद्युत मशीनों में होती है? तो इनमें से कौन सी हानि है? जिनमें ऑप्शन दे रखा है हिस्टेरेसिस व एडी करंट हानियाँ, बी दे रखा है फ्रिक्शन विंडेज हानियाँ, सी दे रखा है कॉपर हानियाँ, डी दे रखा चुंबकीय। तो इनमें से कौन सी हानि है जो कि ट्रांसफार्मर में तो नहीं होती है परंतु घूमने वाली विद्युत मशीन में होती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रिक्शन विंडेज हानियाँ है जो कि ट्रांसफार्मर में तो नहीं होती है परंतु विद्युत मशीन घूमने वाली विद्युत मशीन होती है उनमें होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है पावर ट्रांसफार्मर की आयरन कोर का क्रॉस सेक्शन लगभग गोलाकार होता है, ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि ऑप्शन ए दे रखा है गोलाकार आयरन कोर को असेंबल करना आसान होता है, बी दे रखा है गोलाकार कोयल बनाना सरल होता है, सी दे रखा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बल कवायलों को गोलाकार बनाने का प्रयुक्त करता है, डी दे रखा है उपरोक्त सभी कारण। तो पावर ट्रांसफार्मर के आयरन कोर का क्रॉस सेक्शन लगभग गोलाकार होता है, ऐसा किस लिए किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बल कवायलों को गोलाकार बनाने का प्रयुक्त करता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन, दोस्तों क्वेश्चन नंबर छह दे रखा है, ट्रांसफार्मर की कोर किस धातु से बनाई जाती है? ट्रांसफार्मर होता है उसकी कोर को किस धातु से बनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिलिकॉन आयरन से। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है ट्रांसफार्मर ओपन सर्किट में दर्शाता है। तो दोस्तों ट्रांसफार्मर होता है वह ओपन सर्किट में क्या दर्शाता है? आयरन हानियां। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है ट्रांसफार्मर परिवर्तित परिवर्तित करता है, किसको करता है? फ्रीक्वेंसी को, वोल्टेज को, करंट को या करंट व वोल्टेज को? तो ट्रांसफार्मर किसको परिवर्तित करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा करंट व वोल्टेज को करता है। क्या करता है? करंट व वोल्टेज को परिवर्तित करता है। अर्थात जब करंट को करंट को बढ़ाएगा तो वोल्टेज को क्या करेगा? घटाएगा। इस प्रकार से एक दूसरे के विपरीत होता है, अर्थात करंट बढ़ेगा तो वोल्टेज घटेगा और अगर वोल्टेज बढ़ेगा तो करंट घटेगा। तो इस प्रकार से करंट व वोल्टेज में परिवर्तन करता है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है पावर ट्रांसफार्मर का मुख्य कार्य क्या होता है? तो दोस्तों पावर ट्रांसफार्मर का मुख्य कार्य क्या होता है? एसी वोल्टेज को घटाना व बढ़ाना होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है ट्रांसफार्मर की प्राथमिक वाइंडिंग क्या होती है? ऑप्शन ए दे रखा सदैव हाई वोल्टेज वाइंडिंग होती है, बी दे रखा सदैव लो वोल्टेज वाइंडिंग होती है, सी दे रखा यह लो अथवा हाई वोल्टेज वाइंडिंग हो सकती है, डी दे रखा मोटे तार की होती है। तो ट्रांसफार्मर की प्राइम प्राइमरी वाइंडिंग होती है वह क्या होती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा यह लो अथवा हाई वोल्टेज वाइंडिंग हो सकती है, दोनों में से कोई सी भी हो सकती है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा ट्रांसफार्मर में किस वाइंडिंग का क्रॉस सेक्शन क्षेत्रफल अधिक होता है? इनमें से कौन सी वाइंडिंग का क्रॉस सेक्शनल क्षेत्र अधिक होता है? ऑप्शन ए दे रखा है प्राइमरी वाइंडिंग, बी दे रखा है सेकेंडरी वाइंडिंग, सी दे रखा है हाई वोल्टेज वाइंडिंग, डी दे रखा है लो वोल्टेज वाइंडिंग। तो दोस्तों क्रॉस सेक्शन एरिया किसका अधिक होगा? हाई वोल्टेज वाइंडिंग का। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है ट्रांसफार्मर में किस वाइंडिंग में टर्नों की संख्या अधिक होती है? ट्रांसफार्मर होता है उसमें टर्नों की संख्या किसमें अधिक होती है? तो दोस्तों हाई वोल्टेज वाइंडिंग में टर्नों की संख्या अधिक होती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दे रखा है पावर ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग निम्न सप्लाई पर नो लोड पर सबसे कम करंट लेगी, किस पर सबसे कम करंट लेगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 220 वोल्टेज 50 हर्ट्ज एसी सप्लाई पर। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है ट्रांसफार्मर में हिस्टेरेसिस हानियां कम करने के लिए क्या करते हैं? तो यहाँ दे रखा आयरन कोर लेमिनेशन की मोटाई कम करनी होगी, बी दे रखा स्टील लेमिनेशन में सिलिकॉन की मात्रा को नियंत्रित करना होगा, सी दे रखा ट्रांसफार्मर पर लोड कम करना होगा, डी दे रखा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ट्रांसफार्मर में अगर हिस्टेरेसिस हानि को कम करना है तो उसके लिए क्या करेंगे? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टील लेमिनेशन में सिलिकॉन की मात्रा को नियंत्रित करना होगा। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा दो ट्रांसफार्मर को पैरेलल में लोड शेयर किस गुण पर निर्भर करता है? दो ट्रांसफार्मर को अगर समानांतर में लोड शेयर करना है तो किस गुण पर निर्भर करता है? रेटिंग पर है, लीकेज रिएक्टेंस पर है, दक्षता पर है, प्रति यूनिट इंपीडेंस पर है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रति यूनिट इंपीडेंस पर निर्भर करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा छोटे ट्रांसफार्मरों में तेल क्या सुविधाएं प्रदान करता है? तेल होता है छोटे ट्रांसफार्मरों में वह क्या सुविधा प्रदान करता है? ऑप्शन ए रखा केवल कूलिंग के लिए, बी दे रखा केवल इंसुलेशन के लिए, सी दे रखा कूलिंग व इंसुलेशन दोनों के लिए, डी दे रखा है फैब्रिकेशन के लिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कूलिंग व इंसुलेशन दोनों का काम करता है। छोटे ट्रांसफार्मर में तेल क्या सुविधा करता है? कूलिंग व इंसुलेशन दोनों प्रदान करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह दे रखा है ट्रांसफार्मर की अधिकतम दक्षता की अवस्था क्या होगी? ऑप्शन ए दे रखा है कॉपर हानि या आयरन हानियों की आदि होनी चाहिए, बी दे रखा है कॉपर हानि या आयरन हानियों के बराबर होनी चाहिए, सी दे रखा है कॉपर हानियाँ आंतरिक रेजिस्टेंस की तुलना में नगण्य हो, डी दे रखा उपरोक्त में से कोई अवस्था नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अधिकतम दक्षता कब होगी ट्रांसफार्मर की? जब कॉपर हानियाँ व आयरन हानियाँ बराबर होनी चाहिए। राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है यदि पैरेलल में ट्रांसफार्मर उचित पोलैरिटी में न जोड़े जाए तो क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा गलत पोलैरिटी के परिणाम स्वरूप डेड शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा है ब्रीदर का ट्रांसफार्मर के अंदर क्या कार्य होता है? ब्रीदर होता है उसका ट्रांसफार्मर के अंदर क्या कार्य होता है? ऑप्शन ए रखा ऑयल को ऑक्सीजन प्रदान करना, बी दे रखा ऑयल को फिल्टर करना, सी दे रखा ठंडी हवा प्रदान करना, डी दे रखा मॉइस्चर को ऑब्जर्व करना। तो दोस्तों ब्रीदर का ट्रांसफार्मर के अंदर क्या कार्य होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मॉइस्चर को ऑब्जर्व करना। राइट आंसर क्या होगा? मॉइस्चर को ऑब्जर्व करना। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार। अगला क्वेश्चन रखा ट्रांसफार्मर के अंदर आयरन लॉस होते हैं। ट्रांसफार्मर होता है उसके अंदर आयरन लॉस होता है, वाइंडिंग में, कोर में, ऑयल में या बॉडी में। तो राइट आंसर कौन सा होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा कोर में। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा नो लोड कंडीशन में कौन से लॉसेज को नेग्लेक्ट कर सकते हैं? नो लोड कंडीशन में कौन से हानि को नेग्लेक्ट कर सकते हैं? कॉपर हानि को, हिस्टेरेसिस हानि को, वाइंडिंग एंड फ्रिक्शन को, डी दे रखा है एडी करंट को। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉपर हानि को। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन दे रखा है ओपन सर्किट टेस्ट द्वारा ट्रांसफार्मर के कौन से लॉसेज प्राप्त कर सकते हैं। क्वेश्चन क्या दे रखा है? ओपन सर्किट टेस्ट द्वारा ट्रांसफार्मर के कौन से लॉसेज को प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ओपन सर्किट के द्वारा कौन सा करेंगे? लो हानियों को। कौन सी हानियों को? लो हानियों को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आयरन हानियां। तो दोस्तों जैसा कि ऑप्शन दे रखा है copper hysteresis eddy current sum of hysteresis and eddy current. तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा जो लो हानियाँ होती है उसमें कौन कौन सी आती है? हिस्टेरेसिस भी आती है और एडी करंट भी आती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। अगला क्वेश्चन दे रखा है ट्रांसफार्मर के अंदर कॉपर लॉसेज उत्पन्न होते हैं, किसमें होते हैं? वाइंडिंग में, कोर में, बॉडी में या बुशिंग में। तो कॉपर लॉस किसमें उत्पन्न होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वाइंडिंग में। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन दे रखा है किस टेस्ट के द्वारा ट्रांसफार्मर को इफिशियंसी तथा रेगुलेशन के बारे में पता चलता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बैक टू बैक टेस्ट में। राइट आंसर होगा बैक टू बैक टेस्ट। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है मैक्सिमम इफिशियंसी के लिए क्या शर्त होती है? मैक्सिमम इफिशियंसी के लिए क्या शर्त होती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, copper loss बराबर आयरन लॉस। राइट आंसर हो जाएगा कॉपर लॉसेज के बराबर क्या होना चाहिए? आयरन लॉसेज होना चाहिए। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अगला क्वेश्चन दे रखा है ट्रांसफार्मर का पावर फैक्टर होता है, ट्रांसफार्मर होता है उसका पावर फैक्टर कैसा होता है? तो दोस्तों ट्रांसफार्मर का होता है लोड पर निर्भर करता है। किस पर करता है? लोड पर निर्भर करता है। किसका? ट्रांसफार्मर का पावर फैक्टर। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, अर्थात डिपेंडेड अपॉन लोड। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है शॉर्ट सर्किट टेस्ट के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं, किसको कर सकते हैं? हाफ लोड पर कॉपर लॉस को, फुल लोड पर कॉपर लॉस को, किसी भी लोड पर आयरन लॉस को या iron losses plus copper losses को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फुल लोड पर कॉपर लॉसेज को। शॉर्ट सर्किट टेस्ट के द्वारा क्या प्राप्त कर सकते हैं? फुल लोड पर कॉपर लॉसेज को। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है ट्रांसफार्मर के अंदर कौन सा सामान्य टेस्ट नहीं है? इनमें से कौन सा टेस्ट नहीं है ट्रांसफार्मर के अंदर? ऑप्शन ए दे रखा है रेडियो इंटरफेरेंस टेस्ट, दो दे रखा है कोर इंसुलेशन वोल्टेज टेस्ट, तीन दे रखा है पोलरिटी टेस्ट, चार दे रखा है इंपिडेंस टेस्ट। तो इनमें से कौन सा सामान्य टेस्ट नहीं है ट्रांसफार्मर के अंदर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रेडियो इंटरफेरेंस टेस्ट। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन दे रखा है ट्रांसफार्मर से वोल्टेज कम है व ज़्यादा करने पर फ्रीक्वेंसी क्या होगी? ऑप्शन ए दे रखा है कम हो जाती है, बी दे रखा है कम बढ़ जाती है, सी दे रखा है कोई परिवर्तन नहीं होता है, डी दे रखा है कम वोल्टेज पर कम होती है और ई दे रखा है ज़्यादा वोल्टेज पर ज़्यादा होती है। तो दोस्तों ट्रांसफार्मर से वोल्टेज कम है या ज़्यादा करने पर फ्रीक्वेंसी में कोई भी परिवर्तन नहीं आता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है कोर के आधार पर ट्रांसफार्मर कितने प्रकार के होते हैं। कोर के आधार पर बताना है कि ट्रांसफार्मर कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों कोर के आधार पर ट्रांसफार्मर तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। अगला क्वेश्चन, तो अगला क्वेश्चन दे रखा है स्टेप अप ट्रांसफार्मर खालिस्तान वोल्टेज को खालिस्तान वोल्टेज में बदलता है। अर्थात स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है वह किस वोल्टेज को किस वोल्टेज में बदलता है, जिसमें ऑप्शन दे रखा है ज़्यादा कम, कम ज़्यादा, लो हाई, हाई लो, विकल्प दो व तीन दोनों। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है वह कम वोल्टेज को, कम वोल्टेज को ज़्यादा वोल्टेज में बदलता है। किसमें बदलता है? कम वोल्टेज को ज़्यादा वोल्टेज में बदलता है। तो इसका ऑप्शन नंबर दो भी सही हो जाएगा और तीन भी सही हो जाएगा। अर्थात कम का मतलब लो होता है तो लो वह ज़्यादा का मतलब हाई होता है, तो कम ज़्यादा वह लो हाई दोनों ही सही हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पाँच। चलिए अगला क्वेश्चन। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो दोस्तों ट्रांसफार्मर होता है वह म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर काम करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है ट्रांसफार्मर की कोर कौन सी धातु, कौन सी धातु से बनाई जाती है। ट्रांसफार्मर की कोर होती है वह कौन सी धातु से बनाई जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिलिकॉन स्टील की बनाई जाती है। किसकी बनाई जाती है? सिलिकॉन स्टील की। अगला क्वेश्चन, ब्रीदर में क्या भरा जाता है? तो दोस्तों ब्रीदर में हमेशा सिलिका जेल भरा जाता है। क्या भरा जाता है? सिलिका जेल। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा ट्रांसफार्मर में कितने लॉस होते हैं? ट्रांसफार्मर होता है उसमें कितने लॉस होते हैं? तो दोस्तों ट्रांसफार्मर में दो प्रकार के लॉस होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के लॉस होते हैं। कौन कौन से होते हैं? आयरन लॉसेज व कॉपर लॉसेज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो प्रकार के लॉसेज होते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है सीटी क्या है, अर्थात करंट ट्रांसफार्मर है वह क्या है। ऑप्शन ए दे रखा है circuit transformer, circuit terminal, current terminal, current transformer या क्यूबिक ट्रांसफार्मर। तो सीटी क्या है, सीटी का फुल फॉर्म बताना है। तो दोस्तों सीटी का फुल फॉर्म क्या होता है? सीटी का फुल फॉर्म होता है करंट ट्रांसफार्मर। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है ट्रांसफार्मर की दक्षता होती है, ट्रांसफार्मर होता है उसकी दक्षता कितनी होती है? तो दोस्तों इनमें से ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्तानवे प्रतिशत। ट्रांसफार्मर की दक्षता लगभग कितनी होती है? सत्तानवे या अट्ठानवे प्रतिशत होती है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा पोटेंशियल ट्रांसफार्मर एक प्रकार का ट्रांसफार्मर है, किस प्रकार का ट्रांसफार्मर है? ऑप्शन ए दे रखा है पावर, बी दे रखा है डिस्ट्रीब्यूशन, सी दे रखा है स्टेप डाउन, डी दे रखा है स्टेप अप, ई दे रखा है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो पोटेंशियल ट्रांसफार्मर है वह किस प्रकार का ट्रांसफार्मर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यह है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन।
अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा Transformer में लेमिनेटेड कोर प्रयुक्त करने का कारण क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, eddy current को कम करना। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है किसी Transformer की प्रत्येक वाइंडिंग में उत्पन्न विद्युत वाहक बल निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है? तो दोस्तों यह करता है कोर में उत्पन्न फ्लक्स पर भी करता है, सप्लाई फ्रीक्वेंसी पर भी करता है, वाइंडिंग ट्रांसफर भी करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त तीनों पर करता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा है किसी Transformer में सेकेंडरी वाइंडिंग व प्राइमरी वाइंडिंग के टर्नों के अनुपात को क्या कहते हैं? किसी भी Transformer में सेकेंडरी वाइंडिंग व प्राथमिक वाइंडिंग के टर्नों की अनुपात को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों उसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा ट्रांसफार transformation ratio. राइट आंसर क्या होगा? Transformation ratio. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा लो क्षति कितने प्रकार की होती है? लो क्षति होती है वह कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की, दो प्रकार की, चार प्रकार की, एक प्रकार की या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों लो क्षति हमेशा दो प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की। कौन कौन सी होती है? एडी करंट लॉस व हिस्टेरेसिस लॉस। तो राइट आंसर हो जाएगा दो प्रकार की होती है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा Transformer में शॉर्ट सर्किट टेस्ट करते समय सप्लाई देते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा हाई वोल्टेज वाइंडिंग में देते हैं। किसमें देते हैं? हाई वोल्टेज वाइंडिंग में। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा इंसुलेशन बढ़ाने व Transformer वाइंडिंग को ठंडा रखने के लिए Transformer में क्या डालते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, transformer oil डालते हैं। क्या डालते हैं? Transformer oil. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा सेकेंडरी साइड में लोड बढ़ाने पर प्राइमरी साइड पर क्या फर्क पड़ता है? सेकेंडरी साइड में अगर लोड बढ़ाएंगे तो प्राइमरी साइड में क्या फर्क पड़ता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, करंट बढ़ जाता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा Transformer में ओपन सर्किट टेस्ट करते समय सप्लाई देते हैं। तो Transformer में ओपन सर्किट टेस्ट करते समय सप्लाई किसमें देते हैं? लो वोल्टेज वाइंडिंग में। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा Transformer की प्राइमरी व सेकेंडरी वोल्टेजों के बीच फेज अंतर कितना होता है? तो Transformer की प्राइमरी व सेकेंडरी वोल्टेजों के बीच फेज अंतर बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 180 डिग्री होता है। कितना होता है? 180 डिग्री। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है Transformer में हवा की नमी को कौन सोखता है? Transformer होता है उसमें हवा की नमी को कौन सोखता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रीदर सोखता है। कौन सोखता है? ब्रीदर। अगला क्वेश्चन दे रखा है Transformer के किस भाग में सबसे अधिक गर्मी होती है? Transformer का कौन सा भाग होता है जिसमें सबसे अधिक गर्मी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वाइंडिंग। राइट आंसर क्या होगा? वाइंडिंग। अगला क्वेश्चन रखा है यदि दस बटे सौ वोल्टेज के ट्रांसफार्मर में सेकेंडरी में 40 टर्न है तो प्राइमरी में टर्न होंगे, प्राइमरी के टर्न्स को ज्ञात करके बताना है, अर्थात आपको एन एस ज्ञात करके बताना है, जहां आपको एन एन पी का मान दे रखा है, वी टू का मान दे रखा है, वी वन का मान दे रखा है। वी टू का मान कितना दे रखा है, वी टू का मान दे रखा है सौ, वी वन का मान दस, तो सौ बटे दस से बराबर वी एन एस का मान कितना दे रखा है, एन एस का मान दे रखा है चालीस बटे एन पी का मान ज्ञात करना है, तो इसको हल कर लेना है। यहाँ चालीस दे रखा है तो ये कट जाएगा, यहाँ जीरो से जीरो कट जाएगा और ये जीरो से जीरो कट जाएगा। राइट आंसर क्या होगा, चार, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। Thank.